Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखेंगे हिंदी प्रैक्टिस सेट छः। इससे पीछे हम पांच प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं। जिन लोगों ने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप लोग एक बार वहां से उसे जाकर जरूर देख लें। यहाँ पे हमने कुल बीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को लिया है, तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को, देखते हैं इन सभी बीस प्रश्नों को एक एक करके। पहला प्रश्न देखिए हमने यहाँ पर लिया है, निम्नलिखित में कौन सा तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है? आपको नहीं है छांटना है। राजकुमार, यज्ञवेदी, आजन्म या ग्रामवासी। तो तत्पुरुष समास में कौन सा कारक चिन्ह लगता है? का। तो राजकुमार यानी कि राजा का कुमार, यज्ञवेदी यानी कि यज्ञ की वेदी, आजन्म का नहीं हो रहा और ग्रामवासी का होगा ग्राम का वासी। तो यहाँ से पहला, दूसरा, चौथा तो हो रहा है और कौन सा नहीं हो रहा है तो वो आजन्म हो रहा है। ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर, तत्सम शब्द के संदर्भ में सही कथन है, मतलब कि तत्सम शब्द के संदर्भ में कौन सा पॉइंट सही है आपको ये छांटना है। यह अविकृत रूप में नई भाषा को प्रदान किए जाते हैं। विकृत होता है बिगड़ा हुआ, अविकृत जो बिगड़ा हुआ नहीं होता, यानी कि तत्सम जो शब्द होते हैं संस्कृत भाषा से उठाकर ज्यों के त्यों हमारी लैंग्वेज में बोले जाते हैं, उनका कोई रूप परिवर्तित नहीं होता और नई नई भाषा यानी कि जो फिलहाल बोली जा रही है उस भाषा के लिए है। तो यही पॉइंट यहाँ पे सही दिख रहा है। अगला पॉइंट देखते हैं, यह विकृति या बदलकर, तत्सम सब बदले नहीं जाते, इसलिए इस पॉइंट को आगे पढ़े या न पढ़े गलत होता है। यह कठिन शब्द होते, ये पॉइंट कठिन या सरल शब्द की बात नहीं चल रही, इसलिए ये पॉइंट भी गलत है। ये सरल शब्द होते, ये पॉइंट भी गलत हुआ। यहाँ से तत्सम शब्द के लिए जो सही संदर्भ है वो है कि यह अविकृत रूप में नई भाषा को प्रदान किए जाते हैं। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर है, खड़ शब्द का निम्नलिखित में से एक अर्थ नहीं है, यानी कि खड़ शब्द का कौन सा एक अर्थ इसमें नहीं होगा, कौन सा अर्थ है ये देखिए। खर गधे को कहा जाता है, इसलिए ये सही है। खर बाढ़ को कहा जाता है, इसमें कंफ्यूजन है, छोड़ देते हैं। तिनका खर, तिनके को खर भी कहा जाता है, इसलिए ये पॉइंट भी सही है। और एक राक्षस खर दूषण थे, तो खर एक राक्षस का भी नाम हो गया, तो ये पॉइंट तो है। और आपसे पूछा है नहीं, तो ये नहीं कौन सा है? बाढ़ नहीं है। खर शब्द का अर्थ बाढ़ नहीं होगा, उस ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर, अजायब घर है, यानी कि ये जो शब्द अजायब घर है ये किस तरह का शब्द है आपको ये बताना है। देशी शब्द है, तत्सम शब्द है, विदेशी शब्द है या फिर संकर शब्द है। तो अजायब घर आपका संकर शब्द है, ऑप्शन चार आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि विसर्ग संधि कही जाती है, यहाँ से पॉइंट दिए गए इनको आपको छांटना है। विसर्ग के साथ स्वर का मेल विसर्ग संधि कहलाती है, या फिर विसर्ग के साथ गिनती का मेल कहलाती है, या फिर विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन का मेल विसर्ग संधि कहलाती है, या फिर यह बहुत उच्च मेल है। तो देखिए विसर्ग संधि के बाद स्वर या व्यंजन दोनों ही आते हैं, तो ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही होगा कि विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन के मेल को विसर्ग संधि कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है आपका फैजाबाद जनपद में बोली जाती है, यानी कि फैजाबाद जनपद में कौन सी बोली बोली जाती है आपको ये बताना। तो आप जानते हैं कि फैजाबाद का नाम बदलकर रखा गया है अयोध्या, ठीक है, इस बात पर ध्यान दीजिएगा तो आप बहुत जल्दी वहां पर पहुंच जाएंगे। और अयोध्या में कौन सी बोली जाती है? अवधी, मगही, भोजपुरी और मैथिली। तो कौन सी बोली जा, बोली जाती है अयोध्या में? अवधी। तो ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ की परमाल रासो के रचनाकार का नाम बताइए। चंद वरदाई, जगनीक, दलपति, लाल सिंह। तो परमाल रासो जगनीक की रचना है, ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही हुआ। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पे षटपथ का पर्यायवाची शब्द है, आपको बताना है क्या है? तितली, भ्रमर, मकड़ी या केकड़ा। तो षटपथ भौरे को कहा जाता है, ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पे आकलन शब्द का विलोम है, समाकलन, संकलन, विकलन या प्राकलन। तो आकलन शब्द का विलोम होता है विकलन, ऑप्शन तीन आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कि अंगीठी शब्द का तत्सम शब्द आपको बताना है। अग्निका होगा या अनिष्ठिका होगा या अग्निष्ठिका हो या अग्निष्ठिका होगा, आपको ये बताना है। तो कौन सा होगा यहाँ से? ऑप्शन चार यानी कि अग्निष्ठिका होगा अंगीठी का तत्सम शब्द। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर इनमें से एक शब्द तद्भव है, कौन सा शब्द तद्भव आपको छांटना है? दिन, कपास, अंधकार और स्कंध। तो कौन सा है यहाँ पे? कपास आपका क्या है? तद्भव शब्द है, ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही हुआ। अगला प्रश्न देखिए, य वर्ण का उच्चारण स्थान है, कौन सा है? तालु, मूर्धा, दंत, कंठ। तो द वर्ण का उच्चारण स्थान तालु है, ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है सचयन का संधि विच्छेद होगा। सचयन का संधि विच्छेद क्या होगा? सतधन चयन। तो देखिए कहाँ पर है सतधन चयन, तो पहला भी आपको दिखा रहा है और दूसरा भी आपको दिखा रहा है, दो आपके गलत हो गए। तो सत आधा तो आएगा यहाँ पे, सतधन चयन, ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि मार्ग में खाने के लिए भोजन, यानी कि जब रास्ते में हम निकलते हैं तो अपने रास्ते के लिए भोजन कुछ बना लेते हैं, तो उस भोजन को क्या कहा जाता है आपको ये बताना है। पथ, पाथे, अथऊ या उपाहार। तो मार्ग में खाने वाले भोजन को पाथे कहा जाता है। ऑप्शन दो आपका यहाँ पे सही है।
अगला प्रश्न है यहाँ पे, धूप में बाल सफेद करना मुहावरे का क्या अर्थ है? आपको अर्थ बताना है। अधिक अनुभवी होना, अनुभवहीन होना, परिपक्व होना या फिर कोई नहीं। तो धूप में बाल होना मुहावरे का अर्थ होता है अधिक अनुभवी होना, यानी कि ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए।
अगला प्रश्न है कि निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है क्या, कौन, कोई, कुछ, तू, तुम या फिर यह और ये। तो निश्चयवाचक सर्वनाम के उदाहरण आपका यह और ये है, यानी कि ऑप्शन चार आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न यहाँ पे कौन सा शब्द पुल्लिंग है आपको ये बताना है। दया। देखिए जब इस तरह के वर्ड दिए जाए तो आप उन्हें पहले वाक्य में कन्वर्ट कीजिएगा, बनाइएगा वाक्य, तो आपको स्वयं ही पता चलेगा कि ये क्या होगा। हम करके देख लेते हैं एक बार। दया, किसी पर दया आती है, तो आती शब्द क्या है? स्त्रीलिंग को बोध कराता है। तो यहाँ पे ये क्या है? दया स्त्रीलिंग शब्द है। घटना, कोई घटना घटी, घटी शब्द बोलते हैं, तो घटी में ई की मात्रा लग रही है, तो ये किस शब्द, किस ओर इंगित कर रहा है? ये स्त्री शब्द की ओर इंगित कर रहा है, तो ये शब्द स्त्रीलिंग हुआ। रोटी, रोटी जल गई, तो रोटी जल गई, तो रोटी जल गई में हमने गई शब्द कहा ना, ये तो नहीं कहा कि गया, तो गई मतलब रोटी कौन सा वर्ड है आपका? स्त्रीलिंग वर्ड है। फिर आ जाता है बुढ़ापा। हम कहते हैं कि बुढ़ापा आ गया, ये नहीं कहते कि बुढ़ापा आ गई। तो आ गया वर्ड कहाँ पे जा रहा है आपका? पुल्लिंग शब्द की तरफ। तो दया, घटना, रोटी, ये सब क्या है आपके स्त्रीलिंग वर्ड है, वहीं बुढ़ापा आपका पुल्लिंग शब्द है। तो प्रश्न के हिसाब से ऑप्शन चार आपका सही है। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, शांत रस का स्थायी भाव होता है क्रोध, घृणा, विस्मय या निर्वेद। तो शांत रस का स्थायी भाव निर्वेद होता है। ऑप्शन चार आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, जिसकी गिनती न हो सके कहा जाता है अगणित, अनगिनत, असंख्य या असीमित। तो जिसकी गिनती नहीं हो सकती उसे हम कहते हैं अगणित। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, बिल्ली छत से कूद पड़ी में कौन सा कारक है? अधिकरण है, कर्म है, संप्रदान है या फिर अपादान। यहाँ पे उपादान हो गया है, ये क्या है आपका? अपादान। तो बिल्ली छत से कूद पड़ी में कौन सा कारक होगा आपका? अपादान कारक होगा। ऑप्शन चार आपका यहाँ पे सही है। तो फ्रेंड्स ये आज की वीडियो के 20 प्रश्न कैसे लगे एक बार कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।